हेलो एवरीवन, आज का जो टॉपिक हम कवर करने वाले हैं वो सारे SN2 के परिवार के हैं। SN2 को ही पढ़ना है हमको, उसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पढ़ रहे हैं। तो देखो आपको क्या क्या पढ़ना है। हमें पढ़ना है rate of reaction, order kinetics के अंदर आता है। Then हमको पढ़ना है molecularity, स्टेप्स, Stereochemistry. कुछ भी नहीं बोलूँगी ज़्यादा मैं, SN2 का वीडियो स्टार्ट करते हैं अपन। सबसे पहला पॉइंट कंसिडर करते हैं। तो वन स्टेप मैकेनिज्म है और कभी भी कोई स्टेप या कोई भी रिएक्शन जब एक ही स्टेप में हो जाता है तो हम उसे कहते हैं concerted reaction, ठीक है। इसीलिए हम उसे कहते हैं concerted reaction क्योंकि single step है, ठीक। Formation of transition state, SN2 reaction में खासियत क्या है, एक नया टर्म आ जाता है transition state का आ जाता है, ठीक है। और transition state कैसी स्टेट है, unstable state है। क्यों unstable state है, आपको थोड़ा सा पीछे का भी सोचना पड़ेगा, आपके सबकॉन्शियस माइंड में जाइए। जो SN2 reaction जो आपने पढ़ा हुआ है उसमें हमने देखे थे transition state बना है। आपको पता है unstable क्यों बोल रही है मैं, क्योंकि कार्बन की वैलेंसी होती है 4, लेकिन transition state के वक्त कार्बन कैसा हो जाता है, पेंटावैलेंट हो जाता है, क्योंकि जो OH है वो पीछे से अटैक कर देता है ना, ठीक है, इसीलिए वो क्या हो जाता है, unstable हो जाता है, right. Okay, so transition state को intermediate state समझने की भूल कदा भी ना करिएगा, ज़्यादा कुछ नहीं होगा, बस मार्क्स कट जाएंगे, ठीक है। सो transition state जो है वो intermediate state नहीं है, ठीक। थर्ड पॉइंट पे आओ, काइनेटिक्स। काइनेटिक्स में हमको देखिए क्या पढ़ना है, दो चीज़ें पढ़ना है, ऑर्डर और molecularity, ठीक। अब ऑर्डर क्या है, molecularity क्या है। ऑर्डर होती है एक्सपेरिमेंटल वैल्यू, मतलब हाथ पैर मारो, एक्सपेरिमेंट करो, परिश्रम करो, तब जाके ऑर्डर मिलेगा, ठीक। molecularity क्या है, एक ऑब्जर्व्ड वैल्यू है, मतलब आप देख के बता सकते हो उसका आंसर, राइट। आप कैसे देख के बता सकते हो ऑर्डर और molecularity को, उसके लिए यहाँ पे आपके सामने एक रिएक्शन लिखा हुआ है, C H three X plus Q H. अरे कुछ नया नहीं है भाई, ये वही रिएक्शन है SN2 में जो आपने पढ़े थे सब्सटीट्यूशन का। ये जो एक्स दिख रहा है वो क्या हो जाता है, OH से सब्सटीट्यूट हो जाता है, एक्स निकल गया यहाँ पर, ठीक है। अब हम समझे कैसे कि क्या ऑर्डर है क्या molecularity है। आपको दो दिख रहे हैं, एक ये मॉलिक्यूल दिख रहा है, मतलब एक, एक रिएक्टेंट ये हो गया सी एच थ्री एक्स, एक रिएक्टेंट ये हो गया, दो हैं। आप देखिए, अब यहाँ पे अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रही हूँ, आंसर तो बता ही चुकी हूँ, फिर भी पूछ रही हूँ आपसे मैं कि how many reactant, कितने रिएक्टेंट दिख रहे हैं आपको। रिएक्टेंट कौन होता है, जो लेफ्ट साइड में लगा, ये लेफ्ट साइड है अपना और ये राइट साइड है, ठीक है। मेरा हाथ तो ये कह रहा है कि ये लेफ्ट है, तो इसके अनुसार रिएक्टेंट कितने हैं, एक ये हो गया, एक ये हो गया, ए प्लस बी, छोटा सा मैथ से ज़्यादा कठिन नहीं है, बन जाएगा सिंपल। कितना है, 2। तो molecularity मैंने क्या कहा, ऑब्जर्व्ड वैल्यू, आपने देखा, आपने बता दिया कितना molecularity है, 2 है, ठीक है। आगे आइए, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या होगा, जिसमें आपको हाथ पैर मारना है, दिमाग चलाना है। तो ऑर्डर जानने के लिए आपको क्या पता होना चाहिए, रेट।
ठीक। तो रेट जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहता है किसके, इसके। अभी आप इतना समझ लो, रेट किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आपके रिएक्टेंट वाले साइड में मैंने जो भी लिखा है, क्योंकि अभी आपको ज़्यादा नहीं बोलूँगी कि रेट जो है directly proportional to so and so. So rate यहाँ पे किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, रिएक्टेंट मॉलिक्यूल के। रिएक्टेंट में कितने मॉलिक्यूल हैं, सी एच थ्री एक्स है, के ओ एच है, ठीक है। जब मैं रिएक्टेंट को रेट के फॉर्म में लिख रही हूँ तो मैंने ये प्रोपोर्शनैलिटी साइन हटा दिया, तो यहाँ पे क्या लग गया, के। एक रिएक्टेंट मॉलिक्यूल ए जो है सी एच थ्री एक्स, मुझे इसके ऊपर कुछ भी पावर नहीं दिख रहा है, दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा है मतलब वन है। अब ओ एच माइनस जो है इसके ऊपर भी कोई पावर नहीं दिख रहा है, यहाँ आपको दिख रहा है क्या, नहीं है। तो ये भी इसका पावर भी क्या हो गया, वन हो गया, मतलब कि एक ये हो गया सी एच थ्री एक्स और एक क्या हो गया के ओ एच का ओ एच, ऑब्वियसली ओ एच लेंगे हम, न्यूक्लियोफाइल लेंगे, ठीक है। तो एक ये एक ये, तो दोनों वन प्लस वन क्या हो गया, टू हो गया, ठीक है। अब एक बात और समझिए कि क्योंकि मुझे यहाँ पे क्या दिख रहा है, टू, हम पढ़ क्या रहे हैं, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन, काइनेटिक्स पढ़ रहे हैं, काइनेटिक्स में सारे टर्म्स आएंगे, फर्स्ट ऑर्डर है कि सेकंड ऑर्डर। तो अभी आप जनरली समझ लीजिए सीधा साधा सिंपल सा कि अगर मुझे टू दिख रहा है तो एक ऐसा टाइप का ऑर्डर हो गया, सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन, ठीक है, ओके। अब दूसरी बात देख, इस हाँ मुस्कुराते हुए चेहरे को देख के खुश मत होइए। नेक्स्ट मैं ये आपसे कहना चाह रही हूँ कि molecularity और ऑर्डर ऑफ रिएक्शन एक नहीं होते हैं, भला ही उसका आंसर सेम आए, इसका भी टू आया इसका भी टू आया, पर दोनों सेम नहीं है, ठीक है। हमने ये देख लिया, ये एक ऑब्जर्व्ड वैल्यू है, एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है, ठीक है। तो इन दोनों का बहुत ही फर्क पड़ता है, right. Fourth point, rate of reaction of R X, C H three X जो है, अब इसका rate of reaction हमको देखना है, ठीक है, क्या होगा इसका रेट। देखो SN2 के लिए कंडीशन क्या है, वन डिग्री, टू डिग्री, थ्री डिग्री, ये ऑर्डर है, ठीक है। मतलब कि SN2 को कौन चाहिए, SN2 reaction को ये ऑर्डर है, ठीक है, वन डिग्री, टू डिग्री, थ्री डिग्री। तो इसका रेट कैसे डिटरमाइन होता है, किसका रेट, SN2 का रेट। SN2 का रेट डिटरमाइन करने के लिए हमको पहले इस कठिन परीक्षा को पास करना पड़ेगा। वो ये है कि जो रेट है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल रहता है steric hindrence के। कौन सा ये रेट, इस पे क्या है, गवर्नमेंट का धब्बा नहीं लग गया है, ये SN2 की बात हो रही है सिर्फ। Rate is inversely proportional to steric hindrance, मतलब steric hindrence की मदद लेगा SN2 अपने आप को समझाने के लिए। कैसे, देखिए steric hindrence क्या है पहले आप समझ लो। steric hindrence का मतलब होता है बल्कि, ठीक है, ऐसा chemistry की बुक में लिखा है, लिखा है ना, देखोगे तो अगर धोखे से बुक खोल लोगे आप तो आपको दिखेगा कि बल्कि है, और वो भी नहीं समझ में आ रहा तो इतना से समझ लो कि भीड़, ठीक है, ये भीड़ लिखा है मैंने, ठीक है, जहां पर भीड़ ज्यादा होगी, जहां पर steric hindrance, मतलब मैं steric hindrence ना लिख के मैं ऐसा लिख दूं rate is inversely proportional to one upon भीड़, ये rate is inversely proportional to one upon बल्कि, तो ये दोनों टर्म मैं बोल रही हूँ किसके लिए बोल रही हूँ, steric hindrance के लिए बोल रही हूँ, ठीक है। मतलब कि जहां पर भीड़ ज्यादा होगी वहां पर रेट ऑफ SN2 जो है वो क्या होगा, कम होगा, राइट। ये है rate of reaction किसके लिए, आर एक्स के लिए ही SN2 reaction के लिए बोली। अब देखो आपको समझ में आना चाहिए कि 1 डिग्री क्या है, 2 डिग्री क्या है, 3 डिग्री क्या है। तो ये जो एग्जाम्पल है ये किसका है, 1 डिग्री का। ये देखो, ठीक, कुछ कुछ इधर उधर हाथ नहीं मारना है। कैसे समझना है आपको कि भीड़ ज़्यादा है भीड़ कम है, इसलिए थोड़ा नहीं कि मैंने बोल दिया 1 डिग्री है तो भीड़ कम है या 2 डिग्री है तो भीड़ कम है। उस पर अपने तथ्य निकालिए, आंसर ढूंढिए आप कि हाँ एग्जैक्टली भीड़ कम है। मुझे कैसे समझ में आएगा भीड़ कम है, मैंने बोल दिया तो लक्ष्मण रेखा नहीं खींच गई ना, आंसर ढूंढिए। देखो आप इसमें टोटल नंबर ऑफ एटम कितने हैं, 7 है। ये आपका कार्बन, इसको मैं 1 डिग्री बोल रही हूँ ये, ठीक है। इसके पास देखो कितने हैं, 2, ये हो गया 2 3 4 5 6 7, ठीक है। अगर मेरा कैलकुलेशन यहाँ गलत है तो आप मुझे बता देना कि हाँ यहाँ मिस्टेक है। नेक्स्ट कंडीशन देखिए, 2 डिग्री इसको बोल रही हूँ, ये 2 डिग्री, 2 डिग्री में टोटल 10 एटम है। अगर मैं काउंट करूँ तो ये देखो ये बीच वाला एटम हो गया, इसको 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 और ये हाइड्रोजन जो है 3 3 6, ये 6 हाइड्रोजन यहीं पर हो गए, 7 8 9 10, ठीक है। आप देख रहे होगे अरे मैम का तो ये कर्सर वहीं वहीं घूमा जा रहा है, अरे बेटे वो कार्बन भी तो काउंट करोगे ना। Coming to next 3 degree, 3 degree की कंडीशन क्या है, 3 डिग्री में टोटल नंबर ऑफ एटम्स कितने हैं, 13 है। एटम्स बोल रही हूँ मैं, मतलब 3 3 ये 6, 3 3 6 हाइड्रोजन, ठीक, 3 9 10 11 12 और ये ब्रोमीन 13, ठीक है। तो अब आप देखो कि जब तीनों को आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा 1 डिग्री 2 डिग्री 3 डिग्री को आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि हाँ ये जो भीड़ भाड़ लिखी है, बल्कि लिखा है या steric hindrence अपन बोल रहे हैं कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, बात तो भैया सही है। वो सही ये है कि हाँ 3 डिग्री में भीड़ ज़्यादा है, नंबर ऑफ एटम्स टोटल कितने हो जा रहे हैं, 13 हो जा रहे हैं, इसमें 10 है 2 डिग्री में और इसमें 7 है। तो SN2 जो है उसको भीड़ भाड़ भैया पसंद नहीं है, बहुत ही सीधा साधा व्यक्ति है, वो 1 डिग्री को प्रेफर करता है, राइट। आप भी भीड़ को छोड़िए, SN2 की तरह बन जाइए, ठीक है। Stereochemistry, SN2 की Stereochemistry देखो आप क्या है। एक नोट पॉइंट है Stereochemistry स्टार्ट करने से पहले कि अगर हम एक किराल कंपाउंड लेते हैं और उसमें SN1 reaction करवाते हैं तो प्रोडक्ट क्या मिलता था हमको, रेसिमिक मिक्सचर मिलता था। रेसिमिक मिक्सचर मतलब किसी दो का मिक्सचर, ठीक है, मतलब कि दो टाइप के प्रोडक्ट मिलते थे। 2 types of products are obtained in SN1 reaction if we take chiral compound. अगर हम SN2 reaction करवाते हैं किराल कंपाउंड लेते हुए, तो जो प्रोडक्ट है वो कैसा मिलता है, Inversion. अभी हम देखेंगे Inversion मिलेगा और एक ही प्रोडक्ट मिलता है, सिंगल प्रोडक्ट, ठीक है। अब किरल कंपाउंड होता क्या है, ठीक है, इतनी सारी बात बोल दी है, बताया नहीं किरल क्या है। तो किरल कुछ नहीं होता, एक कार्बन की फोर वैलेंसी होती है, अगर वो चारों साइड डिफरेंट है तो उसको हम बोलते हैं किरल कंपाउंड, ठीक है। और, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं एक्सप्लेन करने के लिए, पढ़ेंगे हम आगे, ठीक है। तो अभी Stereochemistry देखते हैं SN2 reaction की। ये आपका है प्रोडक्ट, वेज और डैश के फॉर्म में मैंने ड्रॉ किया है, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए लिखा क्या है, और अगर कंफ्यूजन होता है तो इससे अच्छी तो कोई बात ही नहीं है। कंफ्यूजन है तो पढ़ो, क्लियर करो कंफ्यूजन को। देखो ये सी हो गया, ये क्या हो गया, एच दो तीन, three H C H three, और ये बी आर क्या है, कुछ नहीं है, एक्स है, एक्स ना लिखे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, बी आर लिखा हुआ, ठीक है, ओके। जब ये C H three B R या सी एच थ्री एक्स का रिएक्शन हो रहा था के ओ एच के साथ, जो हम पीछे ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, अभी तो सिर्फ Stereochemistry देख रहे हैं तो बहुत ज़्यादा मैकेनिज्म वगैरह नहीं लिखेंगे। Stereochemistry तक पहुंचने के लिए आपको मैकेनिज्म पे आना ही पड़ेगा, मैकेनिज्म नहीं पढ़ोगे समझ में नहीं आएगा, ठीक है। जब के ओ एच के साथ रिएक्शन किया तो जो के ओ एच है उसने आपको देखो यहाँ कहीं भी अपन को स्पेस नहीं थी, तो के ओ एच ने क्या किया, बैक साइड से अटैक किया था, ठीक है, बैक साइड से अटैक किया। जब बैक साइड से अटैक किया तो प्रोडक्ट जो है क्या मिला हमको, ये वन डिग्री अल्काइल हैलाइड है, हम सबकी जानकारी के लिए हमको याद होगा। तो जो प्रोडक्ट है हमको क्या मिला, ये हमारा प्रोडक्ट है। बी आर जो है वो यहाँ से इलेक्ट्रॉन को खींचा, और खींचा कैसे, ऐसे नहीं खींच लिया कि मन किया तो खींच लिए, वो इसीलिए ऐसा हुआ कि जो बी आर है वो ज़्यादा स्ट्रांग है किससे, कार्बन से, तो इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, एटीन्थ ग्रुप है ना, इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को लिया और ये बाहर निकल गया, ब्रोमाइड आयन बना लिया, ठीक है। ओ एच माइनस जो है वो क्या किया है, कार्बन के साथ जाके जुड़ गया, ठीक है। ये हमने मैकेनिज्म में देखे थे, ठीक है। और दूसरी बात, अब ये देखो आप, जब ये सारी प्रक्रिया चल ही रही है, जब हो ही गया, तो फिर नया क्या हुआ Stereochemistry पढ़ते समय। अब देखिए नेक्स्ट, इस प्रोडक्ट का नाम क्या है मैं भी आपको नहीं बताऊंगी। अब आप सिर्फ इन इस पे फोकस करो, इसके इस तरफ राइट साइड में जो बी आर है वो कहाँ लगा है, राइट साइड में लगा है, ठीक है, बहुत बढ़िया बात है। नेक्स्ट देखो आप क्या है कि यहाँ पर जो ओ एच है, अब जो ओ एच लगा हुआ है वो कहाँ पर लगा है, लेफ्ट में लगा है। मुझे ओ एच यहाँ पर कहाँ दिख रहा है, यहाँ पर भी लेफ्ट में दिख रहा है, यहाँ पे भी लेफ्ट में दिख रहा है, यहाँ पर भी लेफ्ट में दिख रहा है। तो फिर अलग क्या हुआ, अलग ये हुआ कि यहाँ पर जो बी आर था जिसको हम अभी शो कर रहे थे वो कहाँ पर था, राइट साइड में था, ठीक। तो इसका मतलब जो OH है जब वो आगे जुड़ा तो उसको भी कहाँ लगना था, इसी राइट साइड वाली जगह पे लोग लगना था, क्योंकि हम रिएक्शन में क्या पढ़ रहे हैं, सी एच थ्री एक्स जो आप पढ़ते हो और सी एच थ्री ओ एच बन जाता है। तो OH जब आप जब तक स्ट्रक्चर ड्रॉ नहीं करोगे समझ में नहीं आता ना, तो हम यहाँ पे समझ पा रहे हैं कि हाँ ये उसके ऑपोजिट साइड में लग रहा है, लेकिन OH जो है वो कहाँ लगा है, लेफ्ट साइड में लगा है, इस जगह पर नहीं लगा है, इसीलिए हम इसे कहते हैं इन्वर्जन। मतलब कि जहां पर लगना था वहां ना लग के कहाँ पर लग गया, ऑपोजिट साइड। मतलब क्या होता है, इन्वर्ट या ऑपोजिट, जिसको हम क्या कहते हैं सिंपल सरल भाषा में उल्टा। Read book before going through any video in YouTube, क्योंकि यूट्यूब जो है वो कहीं से निकल के नहीं आया है, यूट्यूब आया बुक से ही है, ठीक है। लेकिन यूट्यूब को लाए लोगों ने है, अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग बहुत सारी चीज़ें बोली हैं, लेकिन जब तक आप रीड नहीं करोगे ना, आपको कुछ भी किसी का भी बोला हुआ, मैं बोलती हूँ हाँ हाँ बोलोगे मज़ा आ जाएगी, ऐसा बोला वैसा बोला, लेकिन जब तक बुक को रीड नहीं करोगे तब तक आपके दिमाग में क्वेश्चन नहीं अराइज होंगे, क्वेश्चन नहीं अराइज होंगे, क्लैरिटी नहीं आएगी, क्लैरिटी नहीं आएगी, अंडरस्टैंडिंग नहीं आएगी। So please read book before going through any video, कोई भी टॉपिक का देखना हो एक रीड मारो पहले, ठीक है।